हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक सिंह और welcome on टेक्नीशिया। सो इस वीडियो में हम लोग नया चैप्टर सीखने वाले हैं और नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है interference and diffraction. So twelfth standard के लिए ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, but most of the student इस चैप्टर को स्किप कर देते हैं, पता नहीं क्यों, because उनको ये चैप्टर समझ में नहीं आता है, इनके जो डेरिवेशंस है वो समझ में नहीं आते हैं। तो मैं आप लोगों को के लिए पूरा ट्राई करूंगा कि ये इसकी सारी चीज़ें आपको डेफिनेटली समझ में आए और आप एग्जाम में इस चैप्टर को अच्छे तरीके से अटेम्प्ट कर सके। सो, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है so please hit that subscribe button. मैं आप लोगों के लिए ऐसे वीडियोस बनाता रहता हूँ। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए let's continue this video. Interference, ये वर्ड काफी कॉम्प्लिकेटेड लगता है बट एक्चुअल में ऐसा है नहीं। इंटरफेरेंस को आप डेली लाइफ में बहुत बार होते हुए देखते हैं बट उस चीज को समझ नहीं पाते। क्या आपने कभी पानी में कोई भी पत्थर फेंका है? अगर पत्थर फेंकते हो तो क्या देखते हो, पानी में रिपल इफेक्ट जनरेट होता है, ठीक है, बहुत सारे वेव्स ऐसे आपको दिखाई देते हैं लाइक this, ठीक है। सो जैसा का आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, अगर आप पत्थर को पानी में फेंकते हो सो कभी सोचा है कि ये ऐसे रिपल इफेक्ट क्यों जनरेट हो रहा है या फिर इसके पीछे के रीजंस क्या है? कहीं पर रिपल इफेक्ट में कहीं पर उभार आता है, that means ऊपर के साइड पे ज्यादा पानी दिखता है, कहीं पर थोड़ा सा लोअर साइड दिखता है। तो ये क्या होता है और ये कैसे जनरेट होता है, यही हम सारी चीजें देखते हैं इंटरफेरेंस में। इंटरफेरेंस बेसिकली वो फिनोमिना होता है जहां पर आपका जो दो वेव्स है वो एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट करें। इंटर अब इंटरफेरेंस वर्ड जनरेट ही होता है इंटरैक्ट वर्ड से। That means interact अगर हम लोग किसी के साथ करते हैं, ठीक है, सो अगर इंटरैक्ट दो वेव करती हैं तो उससे इंटरफेरेंस जनरेट होता है। अब उस इंटरफेरेंस के बाद उनकी जो स्टेट्स है उन पे फर्क पड़ता है, जैसे कि कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो I hope आपको ये चीज तो समझा होगा, that means interference क्या होता है। अब हम लोग देखते हैं कि कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस क्या होता है, लेकिन उससे पहले हमको ये समझना जरूरी है कि वेव्स में वो जो उभरा हुआ पार्ट रहता है वो क्या होता है और जो लोअर का साइड का पार्ट रहता है वो क्या होता है। यहाँ पर अगर कोई मैं अज्यूम करूं कि ये वेव है, ठीक है, सो मैंने बोला एक उभरा हुआ part, that means this one, so इसको हम लोग बोलते हैं क्रस्ट। क्या बोलते हैं? क्रस्ट।
और इसको बोलते हैं हम लोग ट्रफ। क्या बोलते हैं? ट्रफ। सो, अब ये जो कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है ये दोनों क्रस्ट और ट्रफ के पोजिशनिंग पे डिपेंड करता है। सो, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो इंटरफेरेंस पैटर्न है वो दो वेव के इंटरेक्ट से होता है। सो, उसमें क्रस्ट और ट्रफ कैसे एक दूसरे के साथ रिलेट करते हैं उसी से जनरेट होता है कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। सो अब देखते हैं क्या होता है कंस्ट्रक्टिव और क्या होता है destructive interference. So what is constructive interference? So सबसे पहले इसका समझ लेते हैं कि डेफिनेशंस क्या होता है, मतलब इसका डेफिनेशन क्या होता है। So the point at which the crest falls upon crest and trough on trough, at such point the resultant displacement is maximum, the wave reinforce each other and the interference is called as constructive interference. Definitions जो बुक के अकॉर्डिंग दी रहती हैं तो ऑफ कोर्स वो थोड़ा सा आ, आपको समझने में डिफिकल्ट होती है, बट एक्चुअल में इतना भी डिफिकल्ट नहीं है। अगर सबसे पहले हम लोग वर्ड को ही डिस्क्राइब करें constructive, so constructive means construct करना, कंस्ट्रक्टिव मतलब कंस्ट्रक्ट करना। सो, ये जो वर्ड है ये कंस्ट्रक्ट करने से डिराइव होता है। सो, अब जैसा कि डेफिनेशन में बताया कि अगर दो वेव्स हैं और उनका क्रस्ट, और अगर क्रस्ट एक क्रस्ट, एक सेकेंड मैं दूसरा मार्कर यूज करता हूं दूसरे क्रस्ट को दिखाने के लिए। सो, एक क्रस्ट अगर दूसरे वेव के क्रस्ट के साथ आता है या फिर एक ट्रफ दूसरे वेव के ट्रफ के साथ आता है, सो because of यहां पर होता क्या है, अब समझने वाली बात है कि अगर एक वेव क्या कर रही है, एनर्जी को ट्रांसफर कर रही है, क्या कर रही है, एनर्जी को ट्रांसफर कर रही है। सो, अब अगर एक की एनर्जी दूसरे की एनर्जी के साथ कंबाइन हो जाती है तो यहां पर जो एनर्जी है वो एक हिसाब से डबल हो जाती है। सो, जब ये डबलिंग ऑफ एनर्जी होता है तो क्या होता है, उसका जो एम्पलीट्यूड होता है, that means amplitude, वो डबल हो जाता है। ठीक है। सो because of energy एक दूसरे को अपोज नहीं करती बल्कि एक दूसरे के एक दूसरे का साथ देती हैं। जहां पर क्रस्ट और क्रस्ट एक साथ हो जाए और ट्रफ और ट्रफ एक साथ हो जाए, सो वहां पर आपका जो एम्पलीट्यूड होता है वो मैक्सिमम होता है और एनर्जी जो होती है वो भी मैक्सिमम होती है। सो, इस टाइप के इंटरफेरेंस को क्या बोलते हैं, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। क्या बोलते हैं, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, because इसमें जो ब्राइट स्पॉट है या फिर जो आपकी वेव है वो एनर्जी जो है वो कंस्ट्रक्ट होती है। ठीक है, अब I hope आपको कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस समझा होगा।
Constructive तो देख लिया, बट अब क्या होता है डिस्ट्रक्टिव। सो, अब इस ये वर्ड से भी आपको एक चीज समझ में आती है कि इसमें कुछ ना कुछ तो डिस्ट्रॉय होता है। That means जैसे ही जैसे कि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस वर्ड बन आया कहां से, कंस्ट्रक्शन से, वैसे ही डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस ये वर्ड कहां से आया, that means किसी भी चीज को डिस्ट्रॉय करने से। सो, यहां पर जो भी डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है तो यहां पर जो एनर्जी है वो डिस्ट्रॉय होती है। कैसे? अब जैसे कि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में देखा था कि क्रस्ट के साथ क्रस्ट और ट्रफ के सॉरी ट्रफ के साथ ट्रफ आता था, तो वहां पर उसको हम लोग बोलते थे कंस्ट्रक्टिव, because वो एनर्जी को एक्स्ट्रा एनर्जी देता था और एम्पलीट्यूड वहां पर बढ़ जाता था। डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में क्रस्ट के साथ अगर ट्रफ आता है, अगर क्रस्ट के साथ आपको यहां पर ट्रफ आता है, ठीक है, लाइक this, अगर ये आपका क्रस्ट है, सो क्रस्ट के साथ दूसरी जो वेव है उसका भी अगर क्रस्ट आ जाता है, या फिर क्रस्ट के साथ ट्रफ और ट्रफ के साथ क्रस्ट आता है, that mean just opposite. अब ऊपर वाला हिस्सा क्रस्ट हो गया और नीचे वाला ट्रफ। सो कभी भी अगर ऐसा फेज आता है तो अगर अज्यूम करें ये हो गया पॉजिटिव साइड और ये हो गया नेगेटिव साइड, सो ये क्या करती हैं, ये एनर्जीज एक दूसरे की एनर्जीज को खत्म कर देती हैं, जिसके कारण वहां पर जो एनर्जी का आउटपुट होता है वो एकदम कम होता है, that means minimum और जीरो होता है। सो, कितना होता है, मिनिमम एनर्जी और zero energy. So destructive interference को आप ऐसे समझ सकते हो कि जब ही crust falls upon a trough और वाइस वर्सा, that means चाहे क्रस्ट ट्रफ के ऊपर आए या फिर ट्रफ क्रस्ट के ऊपर आए, एनर्जी को कम होना ही है। सो, यहां पर जो ओवरऑल एनर्जी निकल के आती है वो मिनिमम और जीरो होती है, जिसके कारण जो आपका पैटर्न होता है वो लोअर साइड और मिनिमम एनर्जी के साथ रहता है। सो बेसिकली यहां पर एनर्जी का डिस्ट्रक्शन और डिस्ट्रॉय होती है, इसके लिए इस टाइप के इंटरफेरेंस को बोलते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस।